Friends, आप में से बहुत से लोग होंगे जो कि कॉन्फिडेंस की कमी के शिकार हैं। तो आज ये वीडियो हम इसी टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ाएं। तो दोस्तों, कॉन्फिडेंस की कमी के कारण बहुत सारे लोग हैं जो कि ऐसे ऐसे काम नहीं करते जो कि वो कर सकते हैं, जो कि उनमें क्षमता है, स्किल है करने की, बट फिर भी वो उस काम को नहीं करते हैं क्योंकि उनमें कॉन्फिडेंस की कमी आ जाती है। सो अगर आप ऐसी किसी प्रॉब्लम के शिकार हैं तो आपको इस वीडियो को जरूर देखना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर मैं कॉन्फिडेंस की बात करूं तो कॉन्फिडेंस को हम दो टाइप से देख सकते हैं। एक है कि हमें शॉर्ट टर्म में किसी चीज में कॉन्फिडेंस लेकर आना है, कि मैं कई जगह बाकी सारी चीजों में तो ठीक ठाक काम कर लेता हूं, बट ये दो एक चीज हैं जिनमें मेरा कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है। सो उस चीज में मुझे कॉन्फिडेंस को कैसे लाना है वो जरा मुझे बताओ, आपका ये क्वेश्चन रहता है। दोस्तों, अगर आपको शॉर्ट टर्म में कॉन्फिडेंस चाहिए, मतलब किसी काम को करने के लिए थोड़ी हिम्मत आ जाए और मैं आगे बढ़ के कर जाऊं बस, अगर ऐसा आपको कुछ चाहिए है तो ये बात सबसे पहले जान लें कि mind and body are one, कि माइंड और बॉडी ये कनेक्टेड हैं, ये एक ही चीज हैं, ये दो अलग अलग चीज नहीं है। एक पे इंपैक्ट आएगा तो दूसरे पे भी आएगा। अगर माइंड अफेक्ट हुआ तो बॉडी पे भी अफेक्ट आएगा और बॉडी अफेक्ट हुई तो माइंड पे भी अफेक्ट आएगा। आपने अक्सर देखा होगा जब भी आप बीमार पड़ जाते हैं, मतलब आपकी बॉडी बीमार है, तो आपके माइंड में भी ऐसे ऐसे थॉट्स चलने लगते हैं जो कि यूजुअली नहीं आते, जिससे कई बार आप घबरा जाते हैं या कई बार आपको लगता है कि मैं कितने दिन और बीमार रहूंगा, कभी ठीक होऊंगा कि नहीं होऊंगा। तो बहुत सारे विचार चलते हैं जब हम बेड में लेटे होते हैं और सोचते हैं कि कब इस बीमारी से पीछा छूटेगा। चाहे वो 2-3 दिन ही हुए हों, बट वो भी बड़े भारी से लगते हैं क्योंकि हमारे थॉट्स ऐसे चल रहे होते हैं कि कब ये बीमारी खत्म हो और मैं उठूं और अपने डिफरेंट डिफरेंट काम करूं, राइट। तो माइंड उसी तरीके से चलने लग जाता है जैसे आपकी बॉडी अफेक्टेड है। और अदर वे भी सही है ये, क्योंकि जब आपके माइंड में कुछ खराब थॉट चल रहे होते हैं, आप माइंड की किसी प्रॉब्लम से अफेक्टेड हैं, तो आपकी बॉडी उसी तरह झुक जाती है, उसी तरह बॉडी लैंग्वेज खराब हो जाती है, मतलब आपकी फिजियोलॉजी गिर जाती है। तो दोस्तों, जब भी माइंड अफेक्ट होगा, आप देख रहे हैं कि जैसे आप में से कोई जो depression के शिकार हैं या कोई किसी चीज से डरे हुए हैं, वो कभी भी चौड़ा सीना करके, मुंह ऊपर करके, स्माइल करते हुए कभी भी आगे बढ़ते हुए नजर नहीं आएंगे। वो हमेशा गर्दन झुका रखी होगी, कंधे गिरे हुए होंगे, चेहरे पे स्माइल नहीं होगी, रंग उड़ा हुआ होगा, उस तरीके से उनकी बॉडी लैंग्वेज होती है। पर आप देखेंगे कि वो बॉडी से तो उनको कोई बीमारी नहीं है, बट वो डिप्रेस्ड हैं। डिप्रेस्ड मतलब माइंड से उनको कुछ प्रॉब्लम चली हुई है, ओके, बट उनकी बॉडी तो बिल्कुल ठीक है। फिर उनकी बॉडी लैंग्वेज क्यों गिरी हुई है? क्योंकि mind and body are one.
तो दोस्तों, इसी कंसेप्ट को ध्यान में रखते हुए जब आपको शॉर्ट टर्म में कॉन्फिडेंस चाहिए तो आपको बस इतना करना है कि अपनी बॉडी लैंग्वेज को जरा ठीक करो, एकदम से स्पाइन स्ट्रेट करो, बॉडी लैंग्वेज को जरा ठीक करो, चेहरे पे एक स्माइल लाओ और जैसे कहते हैं ना कि एक अच्छी फिजियोलॉजी, कॉन्फिडेंस वाली फिजियोलॉजी जो होती है, मतलब आप कैसे दिखते हो जब आप कॉन्फिडेंट होते हो, बिल्कुल अपनी बॉडी को वैसे ही कर लो। दूसरी चीज जो आपको करनी है वो है कि आपके अंदर जो थॉट्स चल रहे हैं, जो भी अभी तक सेल्फ टॉक कर रहे थे, जो भी आपके अंदर बात चल रही थी, अब उन्हें बदल डालना है। अब ऐसे थॉट्स वहां पर डालने हैं या बोलना शुरू कर देना है जो कॉन्फिडेंस की झलक दिखाए। कि जैसे कि मैं एग्जांपल देता हूं कि today is my day and I am going to rock it. हमने बॉडी लैंग्वेज भी चेंज कर दी कि टुडे is my day, देखिए हाथ खुल रहे हैं, I am going to rock it. Body language कैसी सॉलिड हो गई है, आप ऊपर की तरफ देख रहे हैं, चेहरे में दम है, हाथ भी एक्शन कर रहे हैं कि yes I am going to rock it, और अंदर एक थॉट दे दिया कि this is my day, I am going to rock it. तो वो थॉट को जब हम बार बार रिपीट करेंगे कि आज मेरा दिन है, मैं जो चाहूं वो कर सकता हूं, मुझे कोई नहीं रोक सकता, I am unstoppable, तो एकदम से अंदर से कॉन्फिडेंस निकलेगा। इस काम को जो मैं करने जा रहा हूं ये तो छोटा सा काम है, इसे मैं यूं कर दूंगा, मैं बड़ा ही तेज हूं, इंटेलिजेंट हूं, मेरे अंदर ये है वो है, जो भी आप डालना चाहें आप डाल सकते हैं। सो आपको अपने थॉट्स को चेंज करना है, अपनी फिजियोलॉजी को, अपने बॉडी पोस्चर को चेंज करना है। जैसे ही ये दोनों चीजें चेंज होंगी आप देखेंगे कि कॉन्फिडेंस यूं बढ़ने लगेगा और आपका जब तक आप चाहो बढ़ाते रह सकते हो इन्हीं दो चीजों को करते करते। तो ये तो था कि आप कैसे शॉर्ट टर्म में अपना कॉन्फिडेंस बढ़ा सकते हैं। शॉर्ट टर्म से मेरा मतलब है कि जब एक किसी चीज में आपको कॉन्फिडेंस लाना हो, बट कई बार ऐसा होता है कि हम लंबे टाइम से कॉन्फिडेंस की कमी फील कर रहे हैं। हमें लग रहा है कि मैं पहले जो काम बड़े आराम से कर लेता था आजकल वो भी नहीं कर पाता हूं, क्योंकि कॉन्फिडेंस मेरा धीरे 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 गिरता चला गया और आज ऐसी स्थिति आ गई है कि मैं बहुत कम कॉन्फिडेंट हूं। तो दोस्तों अगर ऐसी स्थिति है तो ये लॉन्ग टर्म वाला केस है जिसमें कि आपको जड़ से इसे मिटाना होगा कि जो ये प्रॉब्लम आ रही है उसे मुझे जड़ से हैंडल करना पड़ेगा। जड़ से मेरा ये मतलब है कि आपको बैठना पड़ेगा अपने साथ, एनालाइज पे एनालाइज, एनालाइज पे एनालाइज, कई दिन तक एनालिसिस करना होगा और ये जानना होगा कि ये जो कॉन्फिडेंस की कमी आ रही है ये कब से शुरुआत हुई, क्या हुआ था, कैसे हुआ था, मैं क्यों इस Low Confidence में आता चला गया।
क्या मेरे थॉट्स चलते हैं उसके अराउंड, कैसा मैं फील करता हूं, क्या मुझे डरा हुआ लग रहा है, क्या मुझे कुछ और फीलिंग आ रही है, कुछ तो हुआ है मेरी लाइफ में जो मैं ये लेस कॉन्फिडेंट होता चला गया। तो जब आप ये जान लोगे पूरी तरह से, जब आपको समझ में आ जाएगा कि यस ये प्रॉब्लम थी, यहां से मेरा गिरना शुरू हुआ, उससे पहले तो मैं बढ़िया था एकदम, अपने स्कूल में स्कूल कैप्टन था, ये करता था वो करता था, अपने दोस्तों के साथ एंजॉय करता था वगैरह वगैरह। बट उसके बाद से जब लाइफ ने मुझे झिंझोड़ा, कुछ ये इंसिडेंट हुआ वो हुआ, तब से मेरी गिरावट शुरू हुई और कई साल से मैं लो फील करता हुआ आ रहा हूं। जब ये प्रॉपर एनालिसिस कर लेंगे, आप अपनी प्रॉब्लम को जान लेंगे, तो समझ जाइए कि आधा सॉल्यूशन तो आपको वहीं मिल चुका है। जब आपको पता लग जाए कि ये कारण है मेरी प्रॉब्लम का, कि जो मैं लो कॉन्फिडेंट फील कर रहा हूं, अपने आप को रोज ऐसा फील करता हूं कि नहीं ये मेरे बस की बात नहीं है, मैं ये काम नहीं कर सकता, तो समझ जाओ कि कहीं ना कहीं से ये आ रहा है। और जब आपने ये पकड़ लिया कि कहां से आ रहा है, तो मतलब आपकी आधी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। जब आपने ये जान लिया, अब तो प्रॉब्लम का पता चल गया है, तब देखो कि मैं इस प्रॉब्लम के अराउंड क्या कर सकता हूं, क्योंकि वो डिपेंड करेगा कि कैसी प्रॉब्लम है। वो प्रॉब्लम जब आप जान चुके हैं, उसके बाद उसका सॉल्यूशन निकालना आसान हो जाएगा, क्योंकि है तो आपके अंदर ही। जो इवेंट हुआ, कुछ घटना घटी, जो भी कुछ हुआ, उससे आपने एक बिलीफ बना लिया, ऐसा बिलीफ जो आपको नेगेटिव करता चला गया। मतलब आप तब से negative thoughts पे थॉट्स देते जा रहे हो अपने आप को, और उन थॉट्स को रोकना होगा, उन पर काम करना पड़ेगा, उस इवेंट पर काम करना पड़ेगा, और फिर आप देखोगे कैसे आपके इमोशंस, आपके अंदर ये फीलिंग्स चेंज होती चली जाएंगी। आपको उस पर कुछ दिन काम करना पड़ेगा, लग के काम करना पड़ेगा, और आप उससे जल्द ही निकलते चले जाओगे। और दोस्तों, इस सेल्फ टॉक के अराउंड कि आप जो अपने आप से बात करते रहते हो, थॉट्स देते रहते हो, क्या क्या आपके अंदर चल रहा है, इस पर मैं आपको पहले भी कई टेक्निक्स बता चुका हूं। जैसे कि आप disempowering versus empowering thoughts technique use कर सकते हो, आप सीबीटी की वर्कशीट यूज कर सकते हो, ABCD worksheet, आप चाहो तो म्यूजिक टेक्निक यूज कर सकते हो। अपने थॉट्स को हैंडल करने के लिए आपको मैंने कई सारी टेक्निक्स बता रखी हैं, और उन पर जब काम करोगे, उनको यूज करोगे, तब आप देखोगे कि कैसे काम होता चला जाता है। और ये बात कभी ना भूलना, जो मैंने आपको वो कम्युनिकेशन मॉडल बताया हुआ है कि आपके वर्ड्स की कीमत तो सिर्फ 7% है, बट जो टोनैलिटी और बॉडी लैंग्वेज में जब उन बातों को बोलते हो, मतलब उनको कैसे कहा जा रहा है, और जब वो कहा जा रहा है तो आपकी बॉडी लैंग्वेज कैसी हो जा रही है, जब उन पर काम करोगे तो रिजल्ट्स बहुत जल्दी आएंगे, क्योंकि वो दोनों मिलकर 93% आपके कम्युनिकेशन को कंट्रीब्यूट करता है। और जब आप 93% चीज पर काम करते हो तो बहुत जल्दी वो थॉट्स चेंज होने लगते हैं, उन पर असर आने लगता है। सो उन टेक्निक्स को यूज करते हुए आपको आगे बढ़ना है और अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ाना है। दोस्तों, एक और काम आप जो कर सकते हो वो है कि जब जब आपने कुछ अच्छा किया है, जब जब आप कॉन्फिडेंट थे, दूसरों ने आपको अप्रिशिएट किया था आपके काम के लिए, चाहे वो छोटी चीज हो चाहे बड़ी चीज हो, किसी ने आपको स्टेज पे बुलाकर अवार्ड दिया था, किसी ने आपकी तारीफ की थी, किसी ने आपको कुछ भी ऐसा बोला था जो आपको बड़ा अच्छा लगा था, आपके अंदर कॉन्फिडेंस जगाया था और आपको बड़ा मजा आया था उस टाइम। तो उस चीज को आप बिल्कुल इस तरीके से याद करेंगे जैसे वो घटना अभी घट रही हो। आपको उसे बार बार याद करना है, ऐसी चीजों को आपको बार बार अपने अंदर लेकर आना है, उन पिक्चर्स को और क्लियर करके देखना है, उन बातों को और लाउडर करके सुनना है, क्योंकि वही हैं जो आपको जगा सकती हैं, आपके अंदर वो जज्बा भर सकती हैं कि यस, ये मैं ऑलरेडी कर चुका हूं ऐसी चीजें, तो अब मैं कम कॉन्फिडेंट क्यों फील कर रहा हूं, मेरे अंदर वो बात है, बट स्टिल अगर मैं लेस कॉन्फिडेंट फील कर रहा हूं तो कुछ ना कुछ मैं गड़बड़ कर रहा हूं और उसे मुझे चेंज करना चाहिए। जब आप वो सुनोगे, वो पिक्चर्स देखोगे जिनमें आपको अप्रिशिएट किया गया था, आपके लिए कुछ अच्छा कहा गया था, आपने खुद पर कॉन्फिडेंस फील किया था, तो आपका ये भरोसा बढ़ता चला जाएगा और आप और कॉन्फिडेंट होते जाओगे। पर यह भी आपको कई दिनों तक करते चले जाना होगा और धीरे धीरे जो नए गोल्स हैं उनको अचीव करना पड़ेगा। जो जो काम आप करते जाओ उन पर अपनी तारीफ करते जाओ, अपने आप को अप्रिशिएट करते जाओ और अपनी पीठ थपथपाते रहो खुद ही। अगर कहीं और से तारीफ नहीं मिल रही तो खुद अपनी तारीफ करना सीखो। फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट चीज जो आपको और करनी होगी वो है कि अपनी लाइफ में कुछ गोल्स बनाओ, ऐसे गोल्स जो आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करें, खींचें। गोल्स इतने छोटे मोटे नहीं होने चाहिए जो आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट ही ना कर सके। बड़े गोल्स बनाओ, ऐसे गोल्स बनाओ जो आपको अपनी तरफ खींचें और उन गोल्स से आपको पावर मिलेगी, आपको ताकत मिलेगी, आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। और जब जब उन गोल्स में कुछ भी सक्सेस पाते चले जा रहे हो on the way to achieve those goals, तो हर बार अपने आप को अप्रिशिएट करो और बोलो कि you have done a good job and you are fantastic. तो जब ये आप बोलते चले जाओगे और क्लैरिटी आती जाएगी उस गोल को अचीव करने में, जैसे जैसे उसके पास पहुंचते जाओगे आपका कॉन्फिडेंस दिन पर दिन बढ़ता चला जाएगा। तो आपको कुछ ना कुछ ऐसे गोल्स बनाने होंगे, चाहे वो आपके हेल्थ गोल्स हो, चाहे आपके सक्सेस के रिलेटेड हो, चाहे आपके मनी गोल्स हो, चाहे आपके रिलेशनशिप गोल्स हो, कहीं भी किसी भी एरिया के गोल्स, लेकिन आपको वो काम गोल्स बनाकर करना है, इस तरीके से करना है ताकि आप मेजर कर सकें, ताकि आपको पता चल सके कि यस, ये काम मैंने किया है और बहुत ही अच्छे तरीके से किया है। जब ये कुछ आप अचीव करोगे, जब अपनी लाइफ में आपको दिखेंगे कि yes I am achieving these things, तो आपको खुद पर कॉन्फिडेंस बढ़ता चला जाएगा। तो यही काम आपको करने हैं अगर आप चाहते हैं कि आप लॉन्ग टर्म में कॉन्फिडेंट रह सकें, मतलब कॉन्फिडेंस आपका एक अंदर कैपेबिलिटी बन जाए, एक स्किल बन जाए, ऐसा आ जाए अंदर कि आप कुछ भी कर सको।